हेलो एवरीवन आज हम लोग fork सिस्टम कॉल का यूज कर कर कुछ और प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। प्रीवियस लेक्चर्स में हम लोगों ने देखा था कि सी में कैसे हम fork यूज़ करते हैं, ठीक है? तो आज हम लोग कुछ प्रॉब्लम सॉल्व करने जा रहे हैं, ठीक है? तो चलिए शुरू करते हैं। सो, ये थर्ड क्वेश्चन है। प्रीवियस टू क्वेश्चंस में हम लोगों ने fork के बारे में डिस्कस किया था और कुछ प्रॉब्लम सॉल्व किया था। तो यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि how many processes will be created when the following code is executed ठीक है? तो यहाँ पे देखिए fork को तीन बार कॉल किया है एक सीक्वेंस में। पहले बार पहला fork कॉल किया है, फिर दूसरा fork कॉल किया है, फिर तीसरा fork कॉल किया है, ठीक है? तो ये प्रॉब्लम कैसे सोल्व होगा, इसको अभी हम लोग देखते हैं, ठीक है? तो यहाँ पे पहले क्या है, सपोज़ कीजिए कि पहले एक प्रोसेस है सिस्टम में, जो मेन प्रोग्राम आपने शुरू किया है dot slash A dot out ठीक है, जो रन कराया है A dot out A dot out ठीक है। तो अभी क्या है कि सिस्टम में यही एक प्रोसेस है जो प्रोग्राम आपका रन कर रहा है, that is basically the process, ठीक है। अब क्या है कि जब पहली बार fork कॉल करेंगे तो क्या होगा, अब ये ये प्रोग्राम क्या करेगा, इस fork को रन कराएगा, ठीक है। ये fork सिस्टम कॉल इस प्रोग्राम ने कॉल किया है, ठीक है, इस प्रोसेस ने कॉल किया है। तो क्या होगा, अब ये एक चाइल्ड प्रोसेस क्रिएट करेगा, ठीक है। तो जब ये fork कॉल होगा तो process P will create a child process, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कि इसने एक चाइल्ड क्रिएट किया, सी का मतलब चाइल्ड, और ये चाइल्ड को हम बोल रहे हैं वन, ठीक है। तो इस fork के बाद देखिए अब हमारे पास कितने प्रोसेस हो गए, दो प्रोसेस हो गए। एक जो ओरिजिनल प्रोसेस पी था, दूसरा जो चाइल्ड इसने क्रिएट किया वो हो गया, ठीक है। तो पहला fork के बाद हमारे पास देखिए कितने प्रोसेस हो गए, दो प्रोसेस हो गए। एक ओरिजिनल प्रोसेस था और एक ये नया जो प्रोसेस क्रिएट हुआ, ठीक है। सो जब पहली बार जब हमने fork कॉल किया तो कितने चाइल्ड प्रोसेस क्रिएट हुए, एक चाइल्ड क्रिएट हुआ, ठीक है। सो अगर यहाँ के चाइल्ड का काउंटिंग करें, सी इज इक्वल टू कितने चाइल्ड हुए, सो पहली बार fork कॉल किया तो अब ये एक चाइल्ड हुआ। तो अब मेरे पास कितने प्रोसेस हो गए सिस्टम में, दो प्रोसेस, ठीक है। एक जो ओरिजिनल प्रोसेस था, दूसरा इसका चाइल्ड, ठीक है। दूसरी बात देखिए, जब fork कॉल करेंगे तो क्या होगा, अब हमारे पास दो प्रोसेस है, इस fork के बाद का स्टेटमेंट क्या है, fork है, ठीक है। पहले fork के बाद का स्टेटमेंट क्या है, fork है। और आपको मालूम है कि जब प्रोसेस क्रिएट होता है, ठीक है, तो fork के बाद का जो स्टेटमेंट होता है वो क्या होता है, दोनों चाइल्ड और पेरेंट दोनों इसको एग्जीक्यूट कराते हैं। तो अब क्या होगा कि ये P जो है प्रोसेस, ओरिजिनल प्रोसेस, और ये वन जो चाइल्ड क्रिएट हुआ है, ये दोनों क्या करेंगे? ये नेक्स्ट स्टेटमेंट क्या है? fork है तो इसको एग्जीक्यूट कराएँगे। मतलब ये पी भी fork को कॉल करेगा और ये जो चाइल्ड प्रोसेस वन है वो भी fork को कॉल करेगा। इसका मतलब क्या हुआ कि अब दोनों प्रोसेस क्या करेंगे? एक चाइल्ड क्रिएट करेंगे। ठीक है? तो ये दोनों fork कॉल करेंगे क्योंकि fork क्या है? ये पहली बार जब कॉल किया fork तो ये दोनों क्रिएट हुआ, सॉरी ये चाइल्ड क्रिएट हुआ और इसके बाद का स्टेटमेंट क्या है? fork. तो ये क्या होता है? हम लोगों ने डिस्कस किया था कि fork के बाद का जो स्टेटमेंट होता है वो क्या करते हैं? दोनों प्रोसेस एग्जीक्यूट कराते हैं। ठीक है? तो ये पेरेंट भी रन कराएगा इस सेकंड fork को और ये चाइल्ड वन भी रन कराएगा सेकंड fork को। तो क्या करेगा? पेरेंट भी क्या क्रिएट करेगा? एक चाइल्ड, और ये जो चाइल्ड वन है वो भी एक क्रिएट करेगा अनदर चाइल्ड। ठीक है? तो देखिए यहाँ पे इसने एक चाइल्ड क्रिएट किया, इसको हम बोल रहे हैं चाइल्ड टू। ठीक है? और ये अपना जो ओरिजिनल प्रोसेस था, सो ये ओरिजिनल प्रोसेस पी ने एक चाइल्ड क्रिएट किया, सी का मतलब चाइल्ड। ठीक है? उसी तरह से ये प्रोसेस वन भी क्या करेगा? एक चाइल्ड क्रिएट करेगा। सो प्रोसेस वन ने भी एक चाइल्ड क्रिएट किया, इसको बोलते हैं चाइल्ड थ्री, तो इसी का मतलब चाइल्ड, तो ये प्रोसेस क्रिएट किया चाइल्ड थ्री, चाइल्ड प्रोसेस। तो देखिए सेकेंड fork के बाद क्या है, हमारे पास कितने प्रोसेस हो गए? एक ओरिजिनल प्रोसेस और दो चाइल्ड प्रोसेस और एक इंक्लूडिंग वन, तो three child process. So two जो कि सेकेंड fork के बाद ओरिजिनल प्रोसेस ने क्रिएट किया, थ्री जो कि सेकेंड fork के बाद जो चाइल्ड प्रोसेस है स्टेप वन का उसने क्रिएट किया। ठीक है? तो अब सेकेंड fork के बाद देखिए हमारे पास सिस्टम में टोटल कितने प्रोसेस हो गए? टोटल फोर प्रोसेसेस हो गए, one parent process and three child processes. तो सेकेंड बार जब फोर कॉल किया तो कितने चाइल्ड प्रोसेस हो गए? One two three, process one two three, sorry three बोल रहा हूँ, टू। एक ये प्रोसेस क्रिएट हुआ, दो ही चाइल्ड तो क्रिएट हुए ना, एक ये चाइल्ड और दूसरा ये चाइल्ड। सो टोटल दूसरी बार जब फोर कॉल किया तो दो चाइल्ड क्रिएट हुए। पहली बार में वन चाइल्ड क्रिएट हुआ था वन, दूसरी बार में दो चाइल्ड, चाइल्ड टू और चाइल्ड थ्री। सो टोटल कितने चाइल्ड क्रिएट हुए अब तक? थ्री। लेवल वन पे जब पहली बार फोर कॉल किया था तो एक चाइल्ड क्रिएट हुआ था, और दूसरी बार जब फोर कॉल किया तो कितने चाइल्ड क्रिएट हुए? दो चाइल्ड क्रिएट हुआ। अब देखिए सेकंड फोर के बाद मेरे पास सिस्टम में अगर आप देखिए सो टोटल फोर प्रोसेसेस हैं। ठीक है, तो अब अगला fork जब कॉल करेंगे तो क्या होगा? देखिए ये फोर प्रोसेसेस क्या करेंगे, ये जो फोर प्रोसेस हैं fork टू के बाद, ये सारा प्रोसेस का जो प्रोग्राम काउंटर का नेक्स्ट वैल्यू होगा वो होगा ये थर्ड वाला जो fork है। ठीक है, इसका मतलब कि ये जो फोर प्रोसेसेज हैं, original process P, process two, process one और ये प्रोसेस थ्री, ये चारों प्रोसेस क्या करेंगे, इस fork को कॉल करेंगे। ठीक है, इसका मतलब कि अब ये पी भी क्या करेगा, एक नया चाइल्ड क्रिएट करेगा, प्रोसेस टू भी एक नया चाइल्ड क्रिएट करेगा, प्रोसेस वन भी एक नया चाइल्ड क्रिएट करेगा और प्रोसेस थ्री भी एक नया चाइल्ड क्रिएट करेगा। क्यों? क्योंकि इस fork के बाद क्या है, सेकंड वाला जो fork है इसके बाद फोर प्रोसेसेस है सिस्टम में, और फिर आपने फोर कॉल किया तो इस fork के बाद का जो स्टेटमेंट होता है वो क्या करते हैं, ये सारे प्रोसेस जो क्रिएट हुए हैं वो सारे प्रोसेस इसी स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करते हैं, ठीक है। प्रोग्राम काउंटर में यही स्टेटमेंट क्या होगा, नेक्स्ट होगा। तो ये क्या करेंगे, ये चारों अब fork सिस्टम कॉल करके चाइल्ड क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए पी ने एक चाइल्ड क्रिएट किया, इसको बोल रहे हैं चाइल्ड फोर, तीन तक क्रिएट हो चुके हैं, सो चाइल्ड फोर, ठीक है। सो ओरिजिनल प्रोसेस पी ने एक चाइल्ड क्रिएट किए, ठीक है। उसी तरह से चाइल्ड टू क्या करेगा, एक अनदर चाइल्ड क्रिएट करेगा, इसको बोल रहे हैं चाइल्ड फाइव, ये फोर था तो ये फाइव, ठीक है। So two will create another child five. उसी तरह से वन क्या करेगा, एक और चाइल्ड क्रिएट करेगा, इसको बोलते हैं चाइल्ड सिक्स, सी मतलब चाइल्ड, सो इसने चाइल्ड क्रिएट किया। और थ्री क्या करेगा, ये भी क्या क्रिएट करेगा, एक अनदर चाइल्ड क्रिएट करेगा, so this is child seven, ठीक है। तो अब देखिए अब ये थर्ड फोर के बाद सिस्टम में टोटल कितने प्रोसेसेस हो गए, ठीक है, एक पेरेंट प्रोसेस और कितने थर्ड देखिए तो fork में कितने चाइल्ड प्रोसेस क्रिएट हुए, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा, चार चाइल्ड प्रोसेस क्रिएट हुआ। एक पी ने क्रिएट किया, एक चाइल्ड टू ने, एक चाइल्ड वन ने, एक चाइल्ड थ्री ने, ठीक है। सो टोटल कितने चाइल्ड क्रिएट हुए, ये फोर चाइल्ड क्रिएट हुए थर्ड fork के बाद, ठीक है। तो थर्ड fork में basically total four child create हुए, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि जो तीन ये जो कॉल किया है fork लगातार सीक्वेंस में, तो ये थर्ड fork के बाद टोटल सिस्टम में कितने प्रोसेसेज हो गए, टोटल एट प्रोसेसेज हैं, ठीक है। टोटल सिस्टम में एट प्रोसेसेज हैं, ठीक है, जिसमें एक ओरिजिनल प्रोसेस है और बाकी देखिए तो one two three four five six seven, seven क्या है, चाइल्ड है। So total number of child कितने हो गए, सेवन, और टोटल प्रोसेस कितने हो गए, एट, जिसमें कि एक जो ओरिजिनल पेरेंट प्रोसेस है वो और three basic seven child basically create हुए। और चाइल्ड कैसे क्रिएट हुए, पहली बार जब फोर कॉल किया तो वन चाइल्ड क्रिएट हुआ, दूसरी बार जब फोर कॉल किया तो दो चाइल्ड क्रिएट हुआ लेवल वन पे, और तीसरी बार जब फोर कॉल किया तो फोर चाइल्ड क्रिएट हुआ। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि टोटल कितने प्रोसेसेस क्रिएट हो गए, सेवन प्रोसेसेस, ठीक है। सो यहीं पे लिखा है कि seven processes will be created. First child process is created जब पहली बार फोर को कॉल कर रहे हैं, और वो कौन सा चाइल्ड है, ये वन है, ठीक है। सेकेंड चाइल्ड प्रोसेस Two child processes are created. जब सेकेंड बार fork को कॉल करते हैं तो इसमें कौन सा क्रिएट हुआ, दूसरी बार में चाइल्ड टू और चाइल्ड थ्री क्रिएट हुआ। और तीसरी बार जब फोर चाइल्ड प्रोसेसेस क्रिएट होंगे तब थर्ड बार आप fork को कॉल करते हैं। तो ये फोर चाइल्ड कौन से हैं, फोर, फाइव, सिक्स और seven. So total eight process होगा including seven child and one original process. तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, answer will be total eight processes will be created. ठीक है, यहाँ पे कितना प्रोसेस क्रिएट होगा, टोटल एट प्रोसेसेस। ठीक है, एट प्रोसेसेस जिसमें सेवन क्या हो जाएँगे, चाइल्ड होंगे। ठीक है, और एक क्या होगा, पेरेंट प्रोसेस होगा। ठीक है, तो मेरे ख्याल से आप इसको समझ गए कैसे ये प्रोसेस क्रिएट हुआ। ठीक है, क्लियर है। अब हम लोग चलते हैं आगे, देखते हैं एक और प्रॉब्लम। ये यहाँ पे है क्वेश्चन नंबर फोर, इसमें हमने पूछा है कि what is the output of following program. तो एक प्रोग्राम हमने लिखा है, तो इसका आउटपुट मैं आपसे पूछ रहा हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे बेसिकली वही प्रॉब्लम है, हमने क्या किया है, तीन बार fork कॉल किया, उसके बाद प्रिंटफ इंजॉइंग लॉकडाउन लिखा है। ठीक है, सो पहला fork, दूसरा fork, तीसरा fork, उसके बाद प्रिंटफ इंजॉइंग लॉकडाउन लिखा है। ठीक है, तो इस प्रॉब्लम को अगर आप सोल्व करें तो देखिए कि तीन fork के बाद टोटल कितने प्रोसेस क्रिएट हो जाएँगे, टोटल एट प्रोसेस क्रिएट होंगे, जिसमें सेवन चाइल्ड होगा, ठीक है, और एक जो होगा ओरिजिनल प्रोसेस जो होगा, ठीक है, सो ये सेवन चाइल्ड हो जाएँगे और एक जो होगा ओरिजिनल प्रोसेस होगा। और ये सेवन चाइल्ड और वन जो ओरिजिनल प्रोसेस है टोटल एट, ये इसके बाद का देखिए स्टेटमेंट क्या है, वो है इंजॉइंग लॉकडाउन। तो ये जो ऑल the eight process हैं, ठीक है, वो एट प्रोसेस का प्रोग्राम काउंटर में जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन होगा वो कौन सा होगा, ये प्रिंटफ वाला होगा, क्योंकि हम लोगों ने डिस्कस किया था कि fork के बाद का जो स्टेटमेंट होता है वही जो स्टेटमेंट क्या करते हैं, सारे प्रोसेस रन कराते हैं। तो यहाँ पे देखिए पहले fork, दूसरा fork, तीसरा fork, तो ये तीन fork के बाद का जो स्टेटमेंट है, तीन fork तक कितना प्रोसेस क्रिएट हो चुका है, एट प्रोसेस। ठीक है, पहली बार कितना प्रोसेस क्रिएट हुआ होगा, एक प्रोसेस, दूसरा बार में दो चाइल्ड प्रोसेस क्रिएट हुआ, तीसरी बार में फोर चाइल्ड प्रोसेस, तो टोटल सेवन चाइल्ड प्रोसेस और एक पेरेंट था, so total eight child process create हो चुके हैं। और ये सब क्या करेंगे, ये प्रिंटफ स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट कराएँगे। अब ये जो एट प्रोसेस है सबके पास देखिए इस प्रोग्राम का कॉपी है, मतलब आप समझ सकते हैं कि ऑल एट प्रोसेसेज के पास ये जो प्रोग्राम है, जो लिखा है प्रोग्राम, उसका कॉपी है और ये इंडिपेंडेंटली रन करेंगे एक साथ। ठीक है, तो सारे क्या करेंगे, ये प्रिंटफ स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट कराएँगे और फिर ये रिटर्न जीरो होगा तो सारे प्रोसेस टर्मिनेट कर जाएँगे। ठीक है, तो एक एक प्रोसेस क्या करेगा, ये पहला प्रोसेस क्या करेगा, ये प्रिंटफ रन कराएगा, फिर ये टर्मिनेट कर जाएगा। ठीक है, तो उस तरह से सेवन चाइल्ड प्रोसेसेस क्या करेंगे, ये प्रिंटफ स्टेटमेंट एग्जीक्यूट कराएँगे और एक पेरेंट प्रोसेस भी इसको एग्जीक्यूट कराएगा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि सेवन प्रोसेसेज अगर इसको चाइल्ड प्रोसेस रन कराएँगे तो seven time enjoying lockdown print होगा और एक पेरेंट प्रोसेस भी इसको रन कराएगा ठीक है, तो उसमें भी क्या होगा, एंजॉइंग लॉकडाउन प्रिंट होगा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये एंजॉइंग लॉकडाउन टोटल कितनी बार प्रिंट होगा, एट बार प्रिंट होगा। ठीक है, सो यहीं पे ये देखिए लिखा है एंजॉइंग लॉकडाउन, ये एट टाइम्स प्रिंट हुआ है। बहुत सिंपल सा प्रोग्राम है और कैसे ये सोल्व होगा ये आप समझ गए। ठीक है, क्योंकि ये एट प्रोसेसेस क्रिएट होंगे और सारा प्रोसेस क्या करेगा, ये ये प्रिंटफ स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट कराएगा, क्योंकि सारे प्रोसेस के बाद क्या होगा, इस प्रोग्राम का कॉपी होगा। तो इस प्रोग्राम का कितना कॉपी बन जाएगा, एट कॉपी बन जाएगा थर्ड fork के बाद। ठीक है, तो ये सारे क्या करेंगे, इसको रन कराएँगे और ये जो आउटपुट होगा वो क्या होगा, ये प्रोग्राम एट बार रन करेगा तो हर बार क्या करेगा, ये इंजॉइंग लॉकडाउन प्रिंट करेगा। ठीक है, अब यहाँ पे हमने एक और प्रॉब्लम दिया है आपको, इसको सोल्व करिए। तो यहाँ पे क्या किया है कि मेन में एक फ़ंक्शन कॉल किया है fork एग्जाम्पल। ठीक है, सो ये fork एग्जाम्पल फ़ंक्शन कॉल किया, उसके बाद रिटर्न ज़ीरो, और ये fork एग्जाम्पल फ़ंक्शन देखिए क्या कर रहा है, इसमें एक वेरिएबल रखा है एक्स, और एक्स की वैल्यू कितनी है, वन है। ठीक है, और फिर हमने fork कॉल किया है, तो जब fork कॉल करेंगे तो क्या होगा, ये एक पेरेंट प्रोसेस क्रिएट होगा और फिर क्या होगा, इसका एक चाइल्ड क्रिएट होगा। ठीक है, सो ये दो प्रोसेस क्रिएट होगा। ठीक है, और ये जब आपको मालूम है कि fork क्या करता है, पेरेंट को greater than zero value return कराता है और चाइल्ड को ये equal to zero value return कराता है। ठीक है, सो बेसिकली ये चाइल्ड को जीरो रिटर्न कराएगा और पेरेंट को क्या करेगा, value greater than zero. Greater than zero का मतलब बेसिकली ये जो चाइल्ड क्रिएट हुआ है, ठीक है, ये पेरेंट से जो चाइल्ड क्रिएट हुआ है, ये जो चाइल्ड, उसका जो आईडी है, प्रोसेस आईडी है, वो क्या करता है, इस पेरेंट को रिटर्न करता है। मान लीजिए इसका आईडी है वन वन सेवन थ्री, ठीक है, तो fork सिस्टम कॉल क्या करेगा, पेरेंट को one one seven three return कराएगा और ये जो चाइल्ड है उसको क्या करेगा, ये जीरो रिटर्न कराएगा। ठीक है, तो fork को यहाँ पे क्या किया है, fork जब कॉल किया है, ठीक है, तो वैल्यू दो ही वैल्यू होगा, एक हुआ जीरो, एक होगा ग्रेटर देन जीरो। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए जीरो से कंपेयर किया है, जीरो से कंपेयर किया मतलब ये क्या होगा, ये चाइल्ड का ब्लॉक होगा, ये जो इफ वाला ब्लॉक है ये किसके लिए यूज होगा, ये चाइल्ड के लिए यूज होगा, क्योंकि चाइल्ड को क्या करता है, ये जीरो रिटर्न करता है। तो fork का अगर वैल्यू कंपेयर करेंगे तो चाइल्ड में वैल्यू कितना होगा, जीरो। तो बेसिकली देखिए ये क्या है, ये चाइल्ड का ब्लॉक है। ठीक है, तो ये चाइल्ड के लिए यूज होगा, क्योंकि fork जीरो जो होता है, जो fork की वैल्यू होती है वो चाइल्ड के लिए होता है। और एल्स वाला ब्लॉक कब एग्जीक्यूट होगा, जब fork जीरो नहीं है, इसका मतलब क्या हुआ, ये पेरेंट के लिए एग्जीक्यूट होगा। ठीक है, सो ये बेसिकली जो ब्लॉक होगा वो पेरेंट एग्जीक्यूट कराएगा। तो अब देखिए इस प्रोग्राम का बेसिकली दो कॉपी बन जाएगा। ये जो प्रोग्राम है ठीक है, अब इसका दो कॉपी बनेगा एग्जैक्टली पहला चाइल्ड को एलोकेट होगा, दूसरा क्या होगा? पेरेंट को एलोकेट होगा। ठीक है तो चाइल्ड कौन सा इसी प्रोग्राम को रन कराएगा? तो चाइल्ड कौन सा ब्लॉक एग्जीक्यूट करेगा? ये इफ़ वाला ब्लॉक एग्जीक्यूट करेगा, क्योंकि यहाँ पे fork की वैल्यू ज़ीरो से इक्वल ये कंपेयर कर रहे हैं। तो fork ज़ीरो किसके लिए है? चाइल्ड के लिए है। तो चाइल्ड क्या करेगा? ये वाला ब्लॉक रन कराएगा और एल्स वाला जो ब्लॉक है उसको स्किप कर जाएगा, उसको ये रन नहीं कराएगा। और ये फिर ये ये एग्ज़ाम्पल फ़ंक्शन जो है fork एग्ज़ाम्पल ये टर्मिनेट कर जाएगा और ये प्रोग्राम एंड हो जाएगा। तो चाइल्ड क्या प्रिंट कराएगा? चाइल्ड प्रिंट कराएगा प्लस प्लस एक्स तो एक्स की वैल्यू कितनी है? वन। तो चाइल्ड कितना प्रिंट कराएगा? Plus plus x plus plus x कितना हो जाएगा? टू। तो एक्स की वैल्यू कितना प्रिंट कराएगा? टू। ठीक है? और उसी तरह से देखिए पेरेंट के लिए क्या है कि पेरेंट कितना प्रिंट कराएगा? Minus minus x. So x की वैल्यू कितनी है? वन। तो माइनस माइनस एक्स कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा ज़ीरो। तो पेरेंट कितना प्रिंट कराएगा? ज़ीरो। ठीक है? सो बेसिकली जो आउटपुट मिलेगा वो चाइल्ड क्या प्रिंट कराएगा? टू और पेरेंट क्या प्रिंट कराएगा? ज़ीरो। ठीक है? यहाँ पे ये चीज समझ लीजिए कि एक ये दोनों के लिए क्या है कि चाइल्ड और पेरेंट के लिए ये जो वैल्यू है, ये जो प्रोग्राम है वो अलग अलग है। दोनों को ये पूरा प्रोग्राम एलोकेट हो जाएगा। दोनों को क्या होगा कि ये पूरा प्रोग्राम का कॉपी क्रिएट होगा। ठीक है? तो चाइल्ड क्या करेगा? चाइल्ड के लिए एक्स की वैल्यू वन होगी और ये टू प्रिंट कराएगा और ये टर्मिनेट कर जाएगा चाइल्ड प्रोसेस। और पेरेंट के लिए क्या होगा, ये एक्स वन है तो ये पेरेंट क्या करेगा, एक्स को डिक्रीज करेगा वन से तो ज़ीरो हो जाएगा, तो ज़ीरो ये प्रिंट करेगा और ये टर्मिनेट हो जाएगा। ठीक है, सो चाइल्ड कितना प्रिंट करेगा, child has x is equal to two, और पेरेंट कितना प्रिंट करेगा, parent has x is equal to two. अब यहाँ पे देखिए कि पहले कौन वैल्यू प्रिंट कराएगा, चाइल्ड की पेरेंट। तो पहले जो टर्मिनेट होगा वो क्या होगा, पहले प्रिंट कराएगा। जैसे मान लीजिए कि पेरेंट पहले टर्मिनेट कर गया, ठीक है, तो पेरेंट क्या करेगा, ये ज़ीरो प्रिंट कराएगा और ये टर्मिनेट कर जाएगा, इंड हो जाएगा, उसका मतलब एग्जीक्यूशन वो इंड हो जाएगा। उसके बाद चाइल्ड क्या करेगा, टू प्रिंट कराएगा और उसका एग्जीक्यूशन इंड हो जाएगा। दूसरा सिनेरियो ये हो सकता है कि चाइल्ड क्या करे, चाइल्ड टू प्रिंट कराए, ठीक है, और ये टर्मिनेट हो जाए और उसके बाद पेरेंट टू प्रिंट कराए, सॉरी ज़ीरो प्रिंट कराए और टर्मिनेट हो जाए। ठीक है, तो इसमें ये जो आउटपुट होगा वो किस पे डिपेंड करेगा, इस पे डिपेंड करेगा कि पहले कौन प्रोसेस टर्मिनेट होता है। अगर पहले पेरेंट टर्मिनेट होता है तो पेरेंट क्या करेगा, पहले एक्स की वैल्यू ज़ीरो प्रिंट कराएगा, ठीक है, टर्मिनेट कर जाएगा। उसके बाद चाइल्ड क्या करेगा, एक्स की वैल्यू टू प्रिंट कराएगा और टर्मिनेट करेगा। दूसरा सिनेरियो हो सकता है कि मान लीजिए कि जो चाइल्ड है वो पहले टर्मिनेट कर रहा है तो चाइल्ड टू प्रिंट कराएगा और टर्मिनेट कर जाएगा। उसके बाद क्या होगा, पेरेंट ज़ीरो प्रिंट कराएगा और टर्मिनेट कर जाएगा। तो ये आउटपुट बेसिकली डिपेंड करेगा कि कौन सा प्रोसेस पहले टर्मिनेट हो रहा है।
ठीक है? तो यहाँ पे हमने इस प्रोग्राम को रन कराया है तो ये आउटपुट दे रहा है पहले parent x is equal to zero print करा रहा है और child x is equal to two print करा रहा है। इसका मतलब यहाँ पे हुआ कि पेरेंट यहाँ पे पहले टर्मिनेट कर रहा है, ठीक है? सो पेरेंट पेरेंट क्या है कि पहले टर्मिनेट कर जा रहा है, ठीक है? उसके बाद क्या हो रहा है? चाइल्ड टर्मिनेट कर रहा है। अगर कहीं पे ऐसा हो सकता है कि चाइल्ड पहले टर्मिनेट करे और पेरेंट बाद में तो फिर ये देखिए सीक्वेंस चेंज हो जाएगा। यहाँ पे पहले प्रिंट क्या होगा? Child has x is equal to zero sorry two और parent has x is equal to zero ठीक है? तो बेसिकली ये इस पे डिपेंड करेगा कौन सा प्रोसेस पहले टर्मिनेट होता है, ठीक है? तो इस चीज को आप समझ गए तो आ, आ, आगे बढ़ते हैं, एक और प्रॉब्लम सोल्व करते हैं। यहाँ पे हम लोगों ने एक प्रॉब्लम लिया है कि हम लोग क्या करेंगे, फोर प्रोसेसेस क्रिएट करेंगे। यहाँ पे क्वेश्चन है कि write a C plus plus program या C program to create four processes. Four process में क्या होगा, एक पेरेंट प्रोसेस होगा और थ्री बेसिकली क्या होगा, ये चाइल्ड प्रोसेस होगा, ठीक है? थ्री चाइल्ड और एक पेरेंट, सो फोर प्रोसेस हम क्रिएट करेंगे। और हर प्रोसेस क्या क्या करेगा, तो पेरेंट प्रोसेस क्या करेगा, फ्रीक्वेंसी ऑफ नंबर काउंट करेगा। हम ए सेट ऑफ नंबर क्या करेंगे, यूजर को इंटर करेंगे, जैसे one two seven eleven twelve, ये एरे भी ले सकते हैं आप, ठीक है, या ऐसा नंबर भी ले सकते हैं, तो एरे आप ले लीजिएगा। तो पहला पेरेंट जो प्रोसेस क्या करेगा, वो काउंट करेगा फ्रीक्वेंसी ऑफ नंबर्स, ठीक है। कोई नंबर दे दीजिए, मान लीजिए कि नंबर दे दिया सेवन, तो सेवन का फ्रीक्वेंसी कितना, मतलब एरे सेवन में कितनी बार आया है, ठीक है। या मान लीजिए अगर आपने दे दिया दो, तो टू कितनी बार आया है एरे में, ये क्या करेगा, ये काउंट करेगा, ठीक है। सो फ्रीक्वेंसी काउंट का मतलब बेसिकली यही है कि एक पार्टिकुलर एलिमेंट जिसको हम बोलते हैं की, की आप क्या करेंगे, यूजर से रीड करेंगे और काउंट करेंगे कि वो कितनी बार यहाँ पे एरे में अपीयर हुआ है। जैसे की की वैल्यू अगर 12 है तो आप पता करिए कि 12 कितनी बार एरे में आया है। जैसे 12 अगर थ्री टाइम्स आया है तो काउंट कितना हो जाएगा, थ्री, ठीक है। और पहला चाइल्ड प्रोसेस क्या होगा, जो क्रिएट होगा पहला चाइल्ड, वो क्या करेगा, एरे को सॉर्ट करेगा। सॉर्ट करेगा मतलब इंक्रीजिंग ऑर्डर या डिक्रीजिंग ऑर्डर में उसको अरेंज कर देगा। सेकेंड चाइल्ड प्रोसेस क्या करेगा, ये क्या करेगा कि इवन नंबर कितने हैं एरे में ये काउंट करेगा। जैसे टू इवन नंबर है, ठीक है, ट्वेल्व इवन नंबर है, सो यहाँ पे टोटल कितने इवन नंबर होगा, टू इवन नंबर होगा, टू और ट्वेल्व। तो ये क्या करेगा, काउंट करेगा कितने यहाँ पे इवन नंबर है। और थर्ड वाला जो चाइल्ड प्रोसेस है वो क्या करेगा, वो क्या करेगा, वो सम ऑफ इवन नंबर को कैलकुलेट करेगा। जैसे टू प्लस ट्वेल्व, दो ही यहाँ पे इवन नंबर है, टू और ट्वेल्व, तो दोनों का सम ऐड करे, वो कैलकुलेट करेगा। सो टू प्लस ट्वेल्व ये फोर्टीन कैलकुलेट करेगा, ठीक है। तो आपको बेसिकली क्या करना है कि फोर प्रोसेसेस क्रिएट करना है, ठीक है। और ये सारा प्रोसेस कैसे काम करेगा यहाँ पे दिया गया कि पेरेंट क्या करेगा कि एक पार्टिकुलर की यूजर से रीड करेगा और देखेगा कि वो की या वो नंबर जो है वो एरे में कितनी बार अपीयर हुआ है उसका फ्रीक्वेंसी ये काउंट करेगा। पहला चाइल्ड क्या करेगा, एरे को सॉर्ट करेगा। तीसरा चाइल्ड क्या करेगा, इवन नंबर ऑफ एलिमेंट कितने हैं एरे में ये काउंट करेगा। और चौथा चाइल्ड क्या करेगा कि जो इवन एलिमेंट्स हैं उनको क्या, उनको क्या करेगा, सम करेगा, उनका जो, जो सम है वो कैलकुलेट करेगा, ठीक है। तो ये फोर काम ये फोर प्रोसेसेस करेंगे, ठीक है। तो कैसे प्रॉब्लम को सोल्व करेंगे, थोड़ा सा मैं आपको हिंट दे दे रहा हूं कि ओरिजिनल, ओरिजिनली क्या होगा, एक पेरेंट प्रोसेस रहा होगा सिस्टम में, ठीक है। आप क्या करेंगे कि एक एरे डिफाइन कर देंगे, ठीक है, एक एरे आप बना लेंगे, जो भी एरे होगा एरे को आप रीड कर लीजिए, ठीक है। और ये एक जो की होता है जिसका जो कि काउंट करना है कि ये की कितनी बार आया है, ये आप क्या करिए कि आप रीड कर लीजिए। तो एक एरे आप रीड कर लीजिए, मान लीजिए this is the array A, तो एरे में मान लीजिए एन एलिमेंट है, तो एन यूजर से आप रीड करके इस एरे को आप रीड कर लीजिए, ठीक है। सो ये एरे आप रीड कर लीजिए और ये की आप रीड कर लीजिए कि की मतलब कि कौन सा एलिमेंट कित-, सर्च करना है एरे में कितनी बार आया है, ये आप रीड कर लीजिए, ठीक है। सो ओरिजिनल प्रोसेस पी है, तो हम क्या करेंगे, कैसे हम फोर प्रोसेस क्रिएट करेंगे। तो पहली बार हम क्या करेंगे कि एक पीआईडी ले लेंगे, ये क्या होगा, पीआईडी अंडरस्कोर टी टाइप का वेरिएबल होगा। So PID one is equal to हम fork कॉल करेंगे। तो अभी एक सिस्टम में एक ही प्रोसेस है, तो fork कॉल करेंगे तो क्या होगा, ये एक चाइल्ड प्रोसेस क्रिएट करेगा, क्योंकि यही प्रोसेस है। तो ये चाइल्ड प्रोसेस क्रिएट करेगा, तो देखिए इसने एक प्रोसेस क्रिएट कर दिया वन, ये चाइल्ड प्रोसेस, ठीक है। अब देखिए कि ये PID is equal to fork लिखा है, तो देखिए कि fork क्या करेगा, पीआईडी की वैल्यू क्या होगी fork के लिए, ये पेरेंट को क्या करेगा, value greater than zero return करेगा, और चाइल्ड को क्या करेगा, पीआईडी की वैल्यू ये जीरो रिटर्न करेगा, ठीक है। PID is equal to fork लिखा है, तो ये क्या करेगा, चाइल्ड को वैल्यू कौन सा रिटर्न करेगा, पीआईडी वन की वैल्यू जीरो हो जाएगी, और पेरेंट के लिए पीआईडी वन की वैल्यू कितनी होगी, ग्रेटर देन वन। ये क्यों होता है, ये हम लोगों ने डिस्कस किया है। तो ये चाइल्ड को ये पीआईडी वन की value greater than zero return कराएगा, और च-, और पेरेंट को क्या कर, सॉरी, पेरेंट को ग्रेटर देन जीरो और चाइल्ड को क्या करेगा, पीआईडी की वैल्यू ये जीरो रिटर्न कराएगा, ठीक है। सो यहाँ पे पहले फोर के बाद बेसिकली यहाँ पे ये काम हुआ है। तो PID one is equal to four कर दिया, तो पीआईडी वन की वैल्यू पेरेंट में कितनी होगी, ग्रेटर देन जीरो, चाइल्ड में कितनी होगी, इक्वल टू जीरो। तो अब देखिए कि एक बार हमने फोर कॉल किया तो हमारे पास दो प्रोसेस हो गए, एक जो पेरेंट प्रोसेस है, दूसरा एक चाइल्ड प्रोसेस है। अब मुझे क्या चाहिए, दो और चाइल्ड प्रोसेस चाहिए, तब टोटल मेरे पास फोर प्रोसेसेज हो जाएंगे, ठीक है। तो हम क्या करेंगे कि फिर से एक बार fork कॉल करेंगे तो यहाँ एक और वेरिएबल लिया है पीआईडी टू और fork कॉल किया है, ठीक है। तो अब देखिए मेरे पास दो प्रोसेस हैं, ठीक है। तो PID two is equal to fork लिखेंगे तो क्या होगा, अब ये दोनों प्रोसेस एक चाइल्ड क्रिएट करेगा। सो ये प्रोसेस भी एक चाइल्ड क्रिएट करेगा और जो चाइल्ड प्रोसेस वन क्रिएट हुआ है वो भी एक चाइल्ड क्रिएट करेगा। तो यहाँ पे देखिए प्रोसेस पी ने भी एक चाइल्ड क्रिएट किया जिसको हम बोलते हैं चाइल्ड टू, ठीक है। और उसी तरह से प्रोसेस वन यहाँ पे अब देखिए ये जैसे जब क्रिएट किया इसने प्रोसेस पी ने एक चाइल्ड, तो PID टू की वैल्यू इसके लिए क्या होगा, ये ग्रेटर देन जीरो होगा और इसको क्या करेगा PID two equal to zero return करेगा PID to, क्योंकि PID two is equal to four लिखा है, ठीक है। तो यहाँ पे PID to की वैल्यू क्या होगा, जब दूसरी बार fork कॉल करेंगे तो ये प्रोसेस एक चाइल्ड क्रिएट करेगा, तो इसके लिए PID to की वैल्यू कितनी हो जाएगी, क्योंकि ये पेरेंट प्रोसेस है, इसने चाइल्ड को क्रिएट किया है, so PID two will be greater than zero और चाइल्ड टू के लिए PID की वैल्यू कितने हो जाएगा, इक्वल टू जीरो, ठीक है। उसी तरह से ये प्रोसेस भी क्या करेगा, ये भी चाइल्ड क्रिएट करेगा, तो इसने भी एक चाइल्ड क्रिएट किया थ्री, ठीक है। सो यहां भी क्या होगा कि PID to की वैल्यू क्या होगी, वन के लिए क्या होगा, वन को ये greater than zero value return करेगा और थ्री को क्या करेगा, ये PID to की वैल्यू जीरो रिटर्न करेगा। सो वन को इसने PID to की value greater than zero return कराया और थ्री को इसने वैल्यू PID to की इक्वल टू जीरो रिटर्न कराया, ठीक है। तो यहाँ पे जो PID to की वैल्यू है जीरो होगा, यहाँ पे क्या होगा, ये ग्रेटर देन जीरो होगा, ठीक है। उसी तरह से यहाँ पे PID to की वैल्यू इसके लिए क्या होगा, पेरेंट के लिए ग्रेटर देन जीरो और चाइल्ड के लिए जीरो होगा। सो देखिए यहाँ पे अब सेकंड fork के बाद पहला बार जैसे कॉल किया था PID one is equal to four, second bar PID two is equal to four. तो पहली बार में कितना प्रोसेस क्रिएट हुआ था, चाइल्ड प्रोसेस एक, दूसरी बार में देखिए कितना चाइल्ड प्रोसेस क्रिएट हो रहा है, दूसरी बार जब fork कॉल किया है तो टू। सो टोटल कितने चाइल्ड प्रोसेस हो गए, one plus two three. So पहला चाइल्ड प्रोसेस, दूसरा चाइल्ड प्रोसेस और ये तीसरा child process. So total four child processes और एक parent, so total four process मेरे पास हो गए, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए कैसे आप पता करेंगे कि पेरेंट कौन सा है, चाइल्ड कौन सा है, ठीक है, पहला चाइल्ड कौन सा है, सेकंड चाइल्ड कौन सा है, थर्ड चाइल्ड कौन सा है, ठीक है। सो हमने देखा कि थ्री चाइल्ड क्रिएट हुआ, ठीक है, तो जिसमें कि टोटल कितने प्रोसेस हो जाएंगे, फोर, एक तीन चाइल्ड और एक ओरिजिनल प्रोसेस। तो देखिए यहाँ पे पेरेंट प्रोसेस के लिए क्या होगा, पेरेंट प्रोसेस जैसे देखिए पहली बार में इसका PID one कितना है, ग्रेटर देन जीरो, सेकंड बार में इसका PID to कितना है, ग्रेटर देन जीरो। तो PID one और PID to अगर ग्रेटर देन जीरो है तो इसका मतलब कि क्या होगा, ये पेरेंट प्रोसेस होगा। तो पेरेंट प्रोसेस को रिकॉग्नाइज करने का तरीका क्या है, PID one greater than zero, PID two greater than zero, ठीक है। सो सिंपल सी बात है कि यहाँ आप जैसे रूट से चलिए और देखिए कि PID की वैल्यू क्या है, तो उससे मालूम हो जाएगा कि पार्टिकुलर जो चाइल्ड है या पेरेंट है उसका PID कितना है। तो यहां से अगर आप चले तो पेरेंट का देखिए तो पीआईडी वन कितना है? ग्रेटर देन ज़ीरो और पीआईडी टू भी क्या है? ग्रेटर देन वन है। सॉरी ज़ीरो है। ठीक है? सो पेरेंट के लिए कंडीशन क्या होगा? PID one greater than zero PID two greater than zero अब यहाँ पे इस चाइल्ड पे चलते हैं। तो इस चाइल्ड पे देखिए, पहला बार जब हम लोग गए तो पीआईडी वन इसका कितना है? इक्वल टू ज़ीरो और पीआईडी टू कितना है इसका? जस्ट यहाँ से यहाँ तक आइए। ठीक है? सो पीआईडी वन देखिए इक्वल टू ज़ीरो और पीआईडी टू इसका कितना है? ग्रेटर देन ज़ीरो ठीक है? तो पहला चाइल्ड के लिए PID one greater than zero और PID two sorry PID one equal to zero और PID two greater than zero अब थर्ड जो चाइल्ड है, इस पे आइए आप तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या है? पीआईडी टू की वैल्यू कितनी है? ये ज़ीरो है। ठीक है? पीआईडी टू की वैल्यू ज़ीरो है और इसका जो पेरेंट है, उसका पीआईडी वन क्या है? ग्रेटर देन ज़ीरो है। ठीक है? तो यहाँ पे PID one PID to पे आ रहे हैं तो पीआईडी वन की वैल्यू कितनी है? ग्रेटर देन ज़ीरो और पीआईडी टू की वैल्यू ज़ीरो। तो जो सेकंड चाइल्ड होगा उसके लिए पीआईडी वन की वैल्यू ग्रेटर देन ज़ीरो हो जाएगी और पीआईडी टू की वैल्यू कितनी हो जाएगी? ज़ीरो हो जाएगी। ठीक है? उसी तरह थर्ड चाइल्ड पे चलिए तो देखिए कैसे पहुँच रहे हैं। इसमें PID one great equal to zero है और PID two equal to zero है। तो थर्ड चाइल्ड के लिए क्या हो जाएगा? PID one equal to zero, PID two equal to zero. So इस तरीके से इस रूल का यूज़ करके आप ये जो थ्री चाइल्ड है और एक जो पेरेंट है उसको आप रिकॉग्नाइज कर लेंगे। तो ये जो कंडीशन बना के, यही कंडीशन बना के उस कंडीशन ब्लॉक में आप ये जो फोर काम जो दिया है, फोर टास्क, उसको आप परफॉर्म करिएगा। ठीक है, thank you. Hope कि आपने सीखा होगा।